जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से Tayari Karlo चैनल में। और आज की वीडियो में हम बात करेंगे हिंदी व्याकरण के अंतर्गत अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। दोस्तों यहाँ पे हम लोग 1000 अनेक शब्दों के लिए एक शब्द देखने वाले हैं, तो पूरी वीडियो के साथ बने रहिएगा। और दोस्तों सभी शिक्षक पात्रता परीक्षाओं के लिए और जितने भी कॉलेज या व्याख्याता परीक्षाएं होती हैं उनसे संबंधित ये जो वीडियो है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है, उन सभी परीक्षाओं के लिए लाभदायक है जिसमें हिंदी या हिंदी व्याकरण से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। तो दोस्तों पूरी वीडियो के साथ बने रहिएगा। और अगर आप किसी भी शिक्षक पात्रता परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो चैनल के PlayList में न्यू बैच जून 2021 के नाम से PlayList है, वहां पे जाकर आप वहां सिलेबस के अकॉर्डिंग टॉपिक वाइज टॉपिक देख सकते हैं। और इसके अलावा दोस्तों वहां पे बहुत सारे प्रश्नोत्तरी भी दिए हुए हैं जिनको आप सॉल्व कर सकते हैं, जिनके उत्तर दे सकते हैं। और वहाँ पे बहुत सारे सॉल्व पेपर भी हैं जिनको आप देख सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें।
अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, ये एग्ज़ाम में आता है। सभी जहाँ तक जितने भी एग्ज़ाम होते हैं जिसमें हिंदी या हिंदी साहित्य पूछा जाता है उसमें कुछ व्याकरण का पोर्शन होता है जिसमें से इस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं। वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। हिंदी व्याकरण में अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। हिंदी शब्दों में अनेक शब्दों के स्थान पर एक शब्द का प्रयोग कर सकते हैं, अर्थात हिंदी भाषा में कई शब्दों की जगह पर एक शब्द बोलकर भाषा को प्रभावशाली बनाया जा सकता है। हिंदी भाषा में अनेक शब्दों में एक शब्द का प्रयोग करने से वाक्य के भाव को पता लगाया जा सकता है। समास, तद्धित, तद्धित और कृदंत प्रत्ययों का एक शब्द के रूप में संक्षिप्त किया जा सकता है। मूल वाक्यांश या वाक्य के शब्दों के अनुसार एक शब्द का निर्माण किया जाना चाहिए। वाक्यांशों का संक्षेप में सामासिक पद का भी रूप दिया जाता है। कुछ ऐसे शब्द भी हैं जो अपने आप में एक वाक्य में पूरा अर्थ रखते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम लोग यहाँ पे देखेंगे आ से शुरू होने वाले अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। और दोस्तों यहाँ पे हम लोग हज़ार जो एक हज़ार अनेक शब्दों के लिए एक शब्द देखने वाले हैं। तो इसको हम लोग कुछ कुछ वीडियोस में देखेंगे क्योंकि एक हज़ार शब्द एक वीडियोस के लिए बहुत ज़्यादा हो जाएंगे। तो यहाँ पे जितना होता है हम उतना एक एक वीडियो में लेकर आते हैं और हज़ार हम लोग यहाँ पे अनेक शब्दों पर एक शब्द देखेंगे। तो सबसे पहले आ से शुरू करते हैं। आ से शुरू होने वाले अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। अनुचित बात के लिए आग्रह, इसके लिए एक शब्द है दुराग्रह। अंडे से जन्म लेने वाला अंडज, आकाश को चूमने वाला आकाशचुंबी, अपने देश से दूसरे देश में सामान जाना निर्यात, अपनी हत्या स्वयं करना आत्महत्या, अवसर के अनुसार बदल जाने वाला अवसरवादी।
फिर है अच्छे चरित्र वाला सच्चरित्र, आज्ञा का पालन करने वाला आज्ञाकारी, अपने देश से दूसरे देश में सामान जाना निर्यात, अपनी हत्या स्वयं करना आत्महत्या, अत्यंत सुंदर स्त्री रूपसी, आकाश को चूमने वाला गगनचुंबी, आकाश में उड़ने वाला नभचर। देखिए कई सारे शब्द हैं जिनके अलग एक ही शब्द के अलग अलग एक वाक्य भी हैं, तो यहाँ पे ये बात को भी हमें ध्यान देना है और शब्दों के अनुसार ही उसे यूज करना है। आलोचना करने वाला आलोचक, आकाश से अधिक आशातीत, आगे होने वाला भावी, आँखों के सामने प्रत्यक्ष, आँखों से परे परोक्ष, अपने परिवार के साथ सपरिवार, आशा से अतीत अधिक आशातीत, आकाश या गगन चूमने वाला। तो यहाँ देखिए दोनों हमने अभी पढ़ा है, आकाश चुंबी और गगन चुंबी। आकाश चूमने वाला आता है तो आकाश चुंबी, गगन चूमने वाला आता है तो गगन चुंबी। आलोचना करने वाला आलोचक, आलोचना के योग्य आलोच्य, आया हुआ आगत, अवश्य होने वाला अवश्यंभावी, अत्यधिक दृष्टि अत्यधिक वृष्टि अतिवृष्टि, अपने बल पर निर्भर रहने वाला स्वावलंबी, अचानक हो जाने वाला आकस्मिक आकस्मिक, आदि से अंत तक अद्योपांत, आगे का विचार करने वाला अग्रसोची, आढ़त का व्यापार करने वाला आढ़तिया, आवश्यकता से अधिक वर्षा अतिवृष्टि। ठीक है, अभी ऊपर हमने देखा था। अधिक अधिकार या कब्जे में आया हुआ अधिकृत, अन्य से संबंध ना रखने वाला अनन्य, अभिनय करने वाला पुरुष अभिनेता कहलाता है, अभिनय करने वाली स्त्री अभिनेत्री, अच्छा बुरा समझने की शक्ति का अभाव अभिवेक, अपने हिस्से या अंश के रूप में कुछ देना अंशदान, अनुकरण करने योग्य अनुकरणीय, आत्मा व परमात्मा को आत्मा व परमात्मा का द्वैत अलग अलग होना ये ना मानने वाला अद्वैतवादी, अल्प कम वेतन अल्प या कम वेतन भोगने वाला या पाने वाला उसका कहते हैं अल्प वेतन भोगी।
फिर है अध्ययन या पढ़ने का काम करने वाला अध्येता। यहाँ पे देखिए कुछ कुछ वर्ड हैं जिनका गहराई में लिखा गया है, उसी के हिसाब से यहाँ पे एक शब्द दिया हुआ है। अध्यापन पढ़ाने का काम करने वाला अध्यापक, आगे से झुलसा हुआ अनल दग्ध, अपने प्राण आप लेने वाला आत्मघाती, अर्थ या धन से संबंध रखने वाला आर्थिक, आदि से अंत तक अद्योपांत, आशा से अतीत परे आशातीत। फिर और है नीचे देखते हैं, आयोजन करने वाला व्यक्ति आयोजक, आशुलिपि शॉर्ट हैंड जानने वाला लिपिक आशुलिपिक, अपनी इच्छा के अनुसार काम करने वाला इच्छाकारी, आड़ या पर्दे के लिए रथ या पालकी को ढकने वाला कपड़ा ओहर कहलाता है, ठीक है, ओहर। अपनी विवाहित पत्नी से उत्पन्न पुत्र औरस पुत्र, अपने कर्तव्य का निर्णय ना करने वाला किंग कर्तव्य विमूढ़, अधिक दिनों तक जीने वाला चिरंजीवी, अन्य को पचाने वाला जठर पेट की अग्नि जठराग्नि, अपनी झक धुन में मस्त रहने वाला झक्की, आंवला हर्र व बहेड़ा त्रिफला कहलाता है। अनुचित या बुरा आचरण करने वाला दुराचारी, अपराध और उन पर दंड देने के नियम निर्धारित करने वाला प्रश्न दंड संहिता, अभी अभी जन्म लेने वाला नवजात, आधे से अधिक लोगों की सम्मिलित एक राय बहुमत या सहमति भी कह सकते हैं, बहुमत बोलते हैं ज़्यादातर। फिर है अपना हित चाहने वाला स्वार्थी, अपनी इच्छा से दूसरों की सेवा करने वाला स्वयंसेवक, अपने देश से प्यार करने वाला देशभक्त, अपने देश के साथ विश्वासघात करने वाला देशद्रोही, अनुचित बात के लिए आग्रह दुराग्रह, आँख की बीमारी दृष्टि दोष, अपने पति के प्रति अनन्य अनुराग रखने वाली पतिव्रता, अपने पद से हटाया हुआ पदच्युत, अपने को पंडित मानने वाला पंडितम पंडितम मन्य, आटा पीसने वाली स्त्री पिसनहारी, आँखों के समक्ष प्रत्यक्ष, आय से अधिक व्यर्थ खर्च करने वाला फिजूल खर्ची, आय व्यय लेन देन का लेखा रखने वाला लेखाकार, अपने परिवार के साथ है जो सा परिवार, अपने ही बल पर निर्भर रहने वाला स्वावलंबी।
अविवाहित लड़की कुमारी, अगहन और पूस में पड़ने वाली ऋतु हेमंत ऋतु, हेमंत कहते हैं। तो ये था आ से शुरू होने वाले। अब हम देख लेते हैं छोटी ई और बड़ी ई से शुरू होने वाले अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। ई और ई से शुरू होने वाले अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। तो चलिए यहाँ पे ईश्वर में आस्था रखने वाला आस्तिक, ईश्वर पर विश्वास ना रखने वाला नास्तिक, इतिहास का ज्ञाता ऐतिहासज्ञ, इंद्रियों को जीतने वाला, इंद्रियों को जीतने वाला जितेंद्रिय, इंद्रियों की पहुंच से बाहर अतीन्द्रिय, इतिहास से संबंध रखने वाला ऐतिहासिक, ईश्वर में विश्वास रखने वाला आस्तिक, इंद्रियों को वश में करने वाला इंद्रियजित, इंद्रियों पर किया जाने वाला वश इंद्रिया विग्रह, इतिहास को जानने वाला इतिहासज्ञ, इस लोक से संबंधित ऐहिक, इंद्रजाल करने वाला इंद्रजालिक, इंद्रियों से संबंधित ऐन्द्रिक, इस लोक से संबंध रखने वाला ऐहलौकिक, ऐहलौकिक, इतिहास से संबंधित ऐतिहासिक। अब आता है ऊ से शुरू होने वाले अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। तो चलिए देख लेते हैं ऊ से। ऊपर कहा हुआ उपर्युक्त, ऊपर आने वाला श्वास उच्छ्वास, ऊपर की ओर जाने वाला ऊर्ध्वगामी, ऊपर की ओर बढ़ती हुई सांस उच्छ्वास, उपचार या ऊपरी दिखावे के रूप में होने वाला औपचारिक, उच्च न्यायालय या न्यायाधीश न्यायमूर्ति, उच्च न्यायालय का न्यायाधीश तो उसे न्यायमूर्ति कहते हैं। उपकार के प्रति किया गया उपकार प्रत्युपकार, मतलब किसी ने आपके ऊपर उपकार किया फिर आप उसके ऊपर उपकार करते हैं तो उसे कहते हैं प्रत्युपकार। ऊपर कहा हुआ उपर्युक्त, ऊपर लिखा हुआ उपरिलिखित, उसी समय का तत्कालीन। अब बात करते हैं ऐ से शुरू होने वाले अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। तो एक ही समय में वर्तमान, समसामयिक, एक स्थान से दूसरे स्थान को हटाया हुआ स्थानांतरित, एक भाषा की लिखी हुई बात को दूसरी भाषा में लिखना या कहना अनुवाद, ऐसा व्रत जो मरने पर ही समाप्त हो आमरण व्रत, ऐसा ग्रहण जिसमें सूर्य या चंद्र का पूरा बिंब ढक जाए खग्रास, ऐसा जो अंदर से खाली हो खोखला, ऐसा तर्क जो दिखने पर ठीक प्रतीत होता हो किंतु वैसा ना हो तर्काभास।
एक व्यक्ति द्वारा चलाई जाने वाली शासन प्रणाली तानाशाही। ऐसा राजनीतिक दल, एक राजनीतिक दल को छोड़कर दूसरे दल में शामिल होने वाला दल बदलू। एक देश से माल दूसरे देश में जाने की क्रिया निर्यात। ऐतिहासिक युग के पूर्व का प्रागैतिहासिक। एक महीने में होने वाला मासिक। एक ही जाति का सजातीय। एक ही समय में उत्पन्न होने वाला समकालीन। एक ही समय में वर्तमान समसामयिक। एक सप्ताह में होने वाला साप्ताहिक। अब बात करते हैं का से शुरू होने वाले Anek Shabdon k liye ek shabd। किसी पद का उम्मीदवार प्रत्याशी, कीर्तिमान पुरुष यशस्वी, कम खर्च करने वाला मितव्ययी, कम कम जानने वाला अल्पज्ञ, कम बोलने वाला मितभाषी, कठिनाई से समझने योग्य दुर्बोध, कल्पना से परे हो कल्पनीत, कल्पनातीत। किसी की हंसी उड़ाना उपहास। कुछ दिनों तक बने रहने वाला टिकाऊ। किसी बात को बढ़ा चढ़ाकर कहना अतिशयोक्ति। आजकल अतिशयोक्ति का बहुत प्रयोग होता है, लोग तारीफ करते हैं तो बहुत बढ़ा चढ़ा के करते हैं। कठिनाई, कठिनता से प्राप्त होने वाला दुर्लभ। किसी पद का उम्मीदवार प्रत्याशी, किसी विषय को विशेष रूप से जानने वाला विशेषज्ञ, स्पेशलिस्ट जिसको कहते हैं। किसी काम में दूसरे से बढ़ने की इच्छा या उद्योग, स्पर्धा। क्रम के अनुसार यथाक्रम, कार्य करने वाला कार्यकर्ता, करने योग्य करणीय या कर्तव्य। किसी कथा के अंतर्गत आने वाली दूसरी कथा अंतः कथा, एक कथा के अंदर दूसरी कथा। कर या शुल्क का वह अंश जो किसी कारणवश अधिक से अधिक लिया जाता है क्या कहता कहलाता है? अधिभार। किसी पक्ष का समर्थन करने वाला, उसके लिए एक शब्द है अधिवक्ता। किसी कार्यालय या विभाग का वह अधिकारी जो अपने अधीन कार्य करने वाले कर्मचारियों की निगरानी करता है या निगरानी रखता है, उसे कहते हैं अधीक्षक। एक शब्द है उसका अधीक्षक। किसी सभा संस्था का प्रधान अध्यक्ष। किसी कार्य के लिए दी जाने वाली सहायता अनुदान। किसी मत या प्रस्ताव का समर्थन करने वाली क्रिया अनुमोदन। किसी व्यक्ति या सिद्धांत का समर्थन करने वाला अनुयायी। किसी कार्य को बराबर करना अभ्यास।
किसी वस्तु का भीतरी भाग, एक शब्द है उसके लिए अभ्यंतर। किसी वस्तु को प्राप्त करने की तीव्रता या किसी वस्तु को प्राप्त करने की तीव्र इच्छा अभीप्सा। किसी प्राणी को ना मारना अहिंसा। किसी बात पर बार बार जोर देना आग्रह। किसी पात्र आदि के अंदर का स्थान जिसमें कोई चीज़ आ सके आयतन। किसी अवधि से संबंध रखने वाला आवधिक। किसी देश के वे निवासी जो पहले से वहाँ रहते हैं आदिवासी। किसी चीज़ या बात की इच्छा रखने वाला इच्छुक। किन्हीं घटनाओं का कालक्रम से किया गया व्रत इतिव्रत। किसी नई चीज़ का बनाना ईजाद या फिर आविष्कार। किसी के बाद उसकी संपत्ति प्राप्त करने वाला उत्तराधिकारी। किसी एक पक्ष से संबंधित एक पक्षीय। कष्टों या कांटों से भरा हुआ कंटकाकीर्ण। किसी के उपकार को ना मानने वाला कृतघ्न। किसी की कृपा से पूरी तरह संतुष्ट कृतार्थ। कारगा कारागार से संबंध रखने वाला कारागारिक। कार्य करने वाला व्यक्ति कार्यकर्ता। किन्हीं निश्चित कार्यों के लिए बनाई गई समिति कार्य समिति। क्रम के अनुसार क्रमानुसार। किसी विचार निर्णय को कार्य रूप देना कार्यान्वयन। कुंती का पुत्र कौन्तेय। किसी के घर की होने वाली तलाशी खाना तलाशी। किसी के इर्द गिर्द घेरा डालने की क्रिया घेराबंदी। करुण स्वर में चिल्लाना चीत्कार। किसी को सावधान करने के लिए कही जाने वाली बात चेतावनी। और चेतावनी हर गवर्नमेंट जो ऑफिसेस होते हैं, संस्थाएँ होती हैं, वहाँ पे ये दिया रहता है। जैसे एक नो पार्किंग की चेतावनी भी होती है, ठीक है। किसी वस्तु का चौथा भाग चतु चतुर्थांश। किसी काम या व्यक्ति में छिद्र या दोष निकालने का कार्य छिद्रोन्वेषण। कर्मचारियों आदि को छांटकर निकालने की क्रिया छंटनी। किसी भी बात को जानने की इच्छा जिज्ञासा। कुछ जानने या ज्ञान प्राप्त करने की चाह जिज्ञासा। किसी के संपूर्ण जीवन के कार्यों का विवरण जीवन चरित्र। कांटेदार झाड़ियों का समूह झाड़ झंकाड़। किसी ग्रंथ या रचना की टीका करने वाला टीकाकार। किराए पर रहने वाली मोटर गाड़ी, किराए पर चलने वाली मोटर गाड़ी टैक्सी। किसी पद अथवा सेवा से मुक्ति का पात्र त्याग पत्र।
किसी भी पक्ष का समर्थन ना करने वाला तटस्थ। कोई काम या पद छोड़ देने के लिए लिखा गया पत्र, त्याग पत्र। कुछ निश्चित लंबाई का कपड़ा थान। किसी के पास रखी हुई दूसरे की वस्तु, धाती, धरोहर या अमानत। कपड़ा साइन का व्यवसाय करने वाला दर्जी, कपड़ा सिलने का जो व्यवसाय करता है दर्जी। किसी के साथ संबंध ना रखने वाला निसंग। कही हुई बात को बार बार कहना पिष्ट पेषण। किसी आरोप के उत्तर में किया जाने वाला आरोप प्रत्यारोप। किसी टूटी फूटी वस्तु का पुनर्निर्माण पुनर्निर्माण। किसी देवता पर चढ़ाने के लिए मारा जाने वाला पशु बलि। किसी पद पर जो पहले रहा हो भूतपूर्व। किसी बात का गूढ़ रहस्य जानने वाला मर्मज्ञ। किसी मत को मानने वाला मतानुयायी। कम खर्च करने वाला मितव्ययी। क्रम के अनुसार यथाक्रम। किसी विषय को विशेष रूप से जानने वाला विशेषज्ञ। किसी काम में दूसरे से बढ़ने की इच्छा, स्पर्धा। कुछ खास शर्तों द्वारा कोई कार्य कराने का समझौता समझौता संविदा। तो दोस्तों ये थे, आगे और वीडियो में आगे से पढ़ेंगे खा के आगे से, क्योंकि लंबी वीडियो हो जाएगी तो बोर लगेगी, इसलिए इसी तरह से थोड़ी-थोड़ी वीडियो में हम देखेंगे और हज़ार महत्वपूर्ण Anek Shabdon k liye ek shabd देखेंगे। तो मिलते हैं अगली वीडियो में आगे जो हमारे वर्ड हैं उनके साथ। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत-बहुत धन्यवाद।